सारे वीडियो मैं आपको अब लाइन से बता रहा हूं कि मैंने कैसे क्या करवाया था अपनी कैफे रेसर में तो सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है जो अधिकतर लोग अपनी कैफे रेसर में कराना चाहते हैं वह उसका चैसी का लोग को प्रॉब्लम हो जाता है क्योंकि अधिकतर जो पुरानी बाइक होती है हमारी उनकी चैसी काफी लंबी होती है और कैफे रेसर की सीट के हिसाब से वह उत्ती एड्जस्टेबल नहीं लगती है तो बहुत लोग डरते हैं चैसी स्कटिक करवाने में की बाइक की स्ट्रेंथ कम हो जाएगी या वह हो जाएगा मेरे सीन में ऐसा कुछ नहीं था मैंने जो अपनी बाइक 2007 मोडल डिसकावर है उसके उपर आप सीट भी देख सकते एक दम परफेक्ट फिट बैट गई है उधर भी कोई गैप नहीं है और पीछे से लुक काफी अच्छा आता है पीछे मटगार आना बाकी है उसके लिए ज पूरी वहां से मैंने कटवा दी इस पार्ट से जहां तक आपका स्ट्रेंथ रहता है वहां समयने चेशी कट करवा दी पूरी अलग फिर उसके बाद जो हमारा पुराना हैंडल था डिसकावर का किसी भी बाइक में हैंडल जो आता है अगर आप कैफे रेसर बनवा रहें त तो उसका जो राउंड शेफ का एयरिया था उत्ता मैंने कट कर लिए उसके बार्व हटा दिये और ब्राऌनव को मैंने कट करके चॉप करके यह पीछे जो आप देख रहे हैं यह हैंडल है मेरा पहले वाला मैंने उसको ऐसे थोड़त तीच्छा करके यहां से वेल्ड करव तो वह ब्रॉड हो जाएगा मैंने पहले भी चेसी करवाई थी मैं आपको उसका भी दिखा दूँगा तब बहुत ही भद्दा लुका रहा था गाड़ी में जूटनी बोलूँगा क्योंकि मेरो करवाना था तो यह जो लुक था मेरा यह मेरे को काफी कंप्लीट और काफी जन्त कम होगी मैं तीन लोग भी ठाके चला चुका हूं इसको कोई दिख्कत नहीं आती है अगर वीडियो अच्छा लगा है तो भाई लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग करते हैं मुआ लगा है च्छाएब करदा है अभाइक जन्नाषी कोईड़ किते हैं लाइक हैं झाल झाल झाल